यह हैं अदित्य भाई जिनों ने भटनी और यहार रोट का डबलीं और रेर इलेक्टिफिकेशन का वीडियो बना कर हमें बेजा अदित्य भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका थैंक ये सो मच मेरे भाई आप जहां कहीं भी रहें खुश रहें आबाद रहें ये दुआ है हमारी सामने देख सकते हैं भटनी जंक्शन डेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्ण नमबर तीन पर शाली मार एक्स्प्रेस आ रही है जो गोरकपूर से शाली मार के बीच में चलती है यहां पर देखिएगा तो डब्लिंग और रेल इलेक्टिफिकेशन का अपडेट रहेगा भटनी से और इहार के बीच में लगबग 125 किलोमीटर की दूरी है तो काफी कुछ एरिया इन्होंने कवर किया है खास तोर से बारिज का मौसम था बरसाच भी हो रही थी फिर भी इन्होंने वीडियो बनाया तो आप लोग भी अदिति बाई का शुक्रिया धन्यवाद चहूर अदा कीजेगा तो हम आप लोगों को जो घागरा नदी पड़ती है उसका अपडेट भी देंगे बाकी कई स्टेशनों की छोटी छोटी जलक देंगे और स्टेशनों के बीच में भी जो डबलिंग का काम किये जा रहा है उसकी भी जलक आप लोगों को दिखाएंगे तो भटनी जंक्षन देलवे स्टेशन से हमाई ट्रेन डिपार्ट कर दी है प्रेटफॉर्म नमबर तीन से और हम लोग अब बढ़ चने हैं माउ जंक्षन की तरफ पूरा अपडेट नहीं देंगे औरिहार तक बीच में कुछ स्टेशन गायब है यानि कि माउ से औरिहार के बीच में कुछ स्टेशनों के वीडियो कवर नहीं किये हैं क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा तेज हो रही थी और मोबाइल के भीगने का डर भी था तो इस विज़े से आदित्य भाई ने माउ के बाद ज़्यादा तर इस्टेशनों का वीडियो नहीं बनाया है लेकिन जो उनको मौका मिला जिस इस्टेशन का वीडियो बनाने का उन्होंने बना भी लिया तो देखें फ्रेंड्स कितना ज़्यादा कर्व है जब मौल स्वारी जब भटनी जंक्शन से हमाई ट्रेन छूटी तो आदित्य भाय ने काफी कुछ कवर करने की कोशिश की इस सवाव सो किलोमेटर की दूरी को कवर करने के लिए तो सब कुछ हम दिखाएंगे तो चलिए फ्रेंड्स शुरू किया जाए आप रों को डबलिंग का अपडेट दिया जाए शाली मार एक्स्ट्रेस के द्वारा जो गोरकपूल से शाली मार के बीच में चलती है तो तेज रफ्तार से काम चलता है डबलिंग का यहाँ पर देख सकते हैं मिट्टी पाठने का काम चलता है समतल करने का काम किया जा रहा है यहाँ पर रेलवेट तयार हो रहा है सबसे बड़ी बात यहीं है कि ज्यादा तर चीजों को कवर किया गया है जहां तक जो इस्टेशन स्किप कर रहे हैं जैसे कि यह रहे के पहला आप लोग समझते जाएंगे जो इस रूट के लोग हैं रहने वाले उनको सब नौलेज होगी कि कौन सा इस्टेशन कब निकला कब नहीं पूरे वीडियो में हम एक्स्प्लानिशन नहीं करेंगे जरूरी जोरी जगा पर ही बोलेंगे तो आप लोग वीडियो को देखते जो जाएएगा पूरी जानकारी मिल जाएगी डबलिंग कम रेल इलेक्रिफिकेशन का काम कितना हुआ है कितना हुआ है कितना हुआ है एब एफ कहा लोगर को कि अ कि अ कार रवतल सुष्छी को अ कर रवार कुछरों यूम खिर एफ जाओर को नहां कि अ कि दोग अ कुछरों घच्छी तर वार वि मिलना कर दो दोगाय कि अ कर दोगा है कि खब कि अब फिर्फ़ड़ों नचने लिघग हुआ कि ऊंप हुआ हुआ, ऑब कि लिए, नचकर डियन दोगद कि अफ़गे, जब लिएक हुआ है। झाल दो झाल तो हमाई ट्रेंग धागरा नदी के पास पहुँच रही है जहांपर पुल बनाने का काम किया जा रहा है फिर भी बहुत काम बाकी है भी पुल बनाने में मान के चल सकते हैं कम से कम एक साथ जब लग जाएगा पिलर्स रेडी है कई जगों के यहांपर बरसाथ का मौसम भी चल रहा है और बहुती ज़्यादा लंबा यह पुल है आप खुद भी देखते जाएगे कितना लंबा है तो आगे भी आधे आधे पिलर्स तयार हुए है और जहांपर लंबे पुल की आफशकता होती है तो वहांपर समय भी लगता है क्योंकि बार बार राव मटेरियल ले जाकर नदी के बीच में फिर उसको डालना फिर वहां से काम करना यह आसान नहीं होता है तो एक चुनौटी पूर्ड वाला काम होता है और देख सकते हैं अभी तक कितना लंबा फुल है अभी भी चली रहा है जितनों मटेड़ मटेशीर करना प्रू करें बेस्टीता करता है कि वाल सकते हैं अबर करतादय को जब एक प Absolे करना पना फबूल कि वहां को रारा व कि दार पना, मैं आप बारा पयार समय रेंगा है कि जा रहत기도 है अर्बत प्रुंट प्राइब प्राइब झाल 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 झाल प्राइब झाल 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 झाल